हेलो एवरीवन, आज हम लोग रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, हम लोग one by one in three parts हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो तीन पार्ट्स में बनेंगे, जिसमें हम लोग जो पहला प्रोडक्ट है Insulin, उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा दो और प्रोडक्ट्स हैं, जैसे वैक्सीन के तौर पे हेपेटाइटिस बी और इंटरफेरॉन। ये जो हैं आपके तीन तीन प्रोडक्ट्स हैं जिनको हमको जानना है, पढ़ना है। तो आज के इस वीडियो में, अभी के इस वीडियो में हम लोग Insulin को देखेंगे। तो Insulin क्या है? Insulin जो है एक हार्मोन है जो बीटा सेल्स रहते हैं आइसलेट्स ऑफ लैंगरेंस में पैंक्रियास के, वो है जो कि प्रोड्यूस करते हैं Insulin. और ये ह्यूमन Insulin जो रहता है वो 51 अमाइनो एसिड जो है वो कंटेन करता है। ठीक है, ये 51 अमाइनो एसिड जो है वो कंटेन करता है, which is arranged in a two polypeptide chains. ठीक है, और चेन वन जो है, चेन ए, चेन ए जो है वो कंटेन करता है 21 अमाइनो एसिड, और चेन बी जो है वो 30 अमाइनो एसिड्स जो है वो कंटेन करता है। ठीक है, <clears throat> ठीक, तो चेन ए जो है वो 21 और चेन बी जो है वो 30 अमाइनो एसिड जो है वो कंटेन करता है, and, and both are held by disulphide bonds. ठीक है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से वो जुड़ा रहता है। ठीक, दो चैन रहती हैं और वो डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ा हुआ रहता है। तो ये एक अच्छा एमसीक्यू का क्वेश्चन बन सकता है कि चेन ए में कितना अमाइनो एसिड्स रहते हैं, चेन बी में कितने अमाइनो एसिड्स रहते हैं, या फिर जो Insulin के दोनों चेन हैं, चेन ए और बी, वो कौन से बॉन्ड से जुड़े हुए रहते हैं। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे आपको टेबल्स दिख रहे होंगे कि ये जो हैं, ये जो टेबल्स हैं ये exam point of view, competitive exam point of view से बहुत इम्पॉर्टेंट है कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से जो ह्यूमन डिसऑर्डर्स हैं उनको ट्रीट करने के लिए कौन-कौन से ह्यूमन प्रोटीन्स जो हैं वो बनाए गए हैं with the help of recombinant DNA technology. ठीक है, तो इस, इस पे हम लोग बाद में जाएंगे। आ, हम लोग Insulin के ऊपर फोकस करते हैं। Insulin क्या होता है ये हमने जान लिया। अब जानते हैं कि Insulin से हम लोग ट्रीट किस चीज़ को कर रहे हैं। तो इसमें हम लोग ट्रीट कर रहे हैं डायबिटीज़ मेलाइटस को। ठीक है, डायबिटीज़ मेलाइटस या फिर हम लोग बोल सकते हैं शुगर। ठीक है, किसी को शुगर हुई है, है ना, ये एक, एक प्रकार की क्या है, बीमारी है। और ये हमको पता है कि ये दो प्रकार की हो सकती है, type one and type two. Maximum cases में जो टाइप वन है वो ज़्यादा लीथल माना गया है। अगर डेथ की बात करें हम लोग, अगर मृत्यु दर देखें किसी बीमारी से तो हार्ट अटैक और कैंसर के बाद में डायबिटीज़ से ज़्यादा मृत्यु होती है, ज़्यादा डेथ कॉज करती है ये जो बीमारी है। तो डायबिटीज़ मेलाइटस जो है around two to three percent जो जनरल पॉपुलेशन है उसको अफेक्ट करता है, ठीक है। और जेनेटिकली लिंक्ड जो डिजीज़ है है ना, जिसमें, जिसे हम लोग टाइप वन डायबिटीज़ भी कहते हैं, ये इससे रिलेटेड है। और इसमें होता क्या है, इसमें जो ब्लड ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ब्लड ग्लूकोज कॉन जो कॉन्सेंट्रेशन रहता है वो बढ़ जाता है, जिसे हम लोग हाइपरग्लाइसीमिया भी कहते हैं, ठीक है। और ये क्यों होता है? ये होता है Insulin के कारण। Insulin जो है वो शुगर को कंट्रोल करता है हमारे ब्लड में, ठीक। अगर वो Insulin ना हो तो जो शुगर का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ब्लड में बढ़ जाता है और इसी के कारण ही हाइपरग्लाइसीमिया का कॉज होता है, ठीक है। तो हम लोगों को ये आ, हम लोग ये कब मानेंगे कि आ, किसी को डायबिटीज़ हुई है, डायबिटीज़ मेलाइटस हुई है, तो जब ब्लड ग्लूकोज कॉन्सेंट्रेशन जो है वो 180 एम जी पर डी एल से जब एक्सीड कर जाता है, तब ये हम मानते हैं कि जो उसे है शुगर जो है वो कॉज हुई है और जो ग्लूकोज है वो यूरिन से भी एक्सक्रीट आउट होने लगता है, ठीक है। इसी के कारण जो पेशेंट्स रहते हैं डायबिटीज़ के वो यूजुअली थोड़े से वीक होते हैं, थोड़े से लेथार्जिक फील करते हैं, ठीक है। एक सीरियस कंडीशन ये भी आती है, कुछ कॉम्प्लिकेशन आते हैं डायबिटीज़ से रिलेटेड, जैसे कि किडनी डैमेज हो सकती है जिसे हम लोग नेफ्रोपैथी कहते हैं, आई डैमेज हो सकती है रेटिनोपैथी कहते हैं, जिसे इससे क्योंकि इससे कॉज अगर ब्लाइंडनेस अगर कॉज होती है तो वो ट्रीटेबल नहीं है ऐसा माना जाता है। कई टाइप की न्यूरोपैथी हो सकती है, नर्व डिजीजेज हो सकते हैं, ठीक है, सर्कुलरी सर्कुलेटरी डिजीजेज हो सकती हैं, एरेथ्रोस्क्लेरोसिस या फिर स्ट्रोक हो सकता है, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये थर्ड लीडिंग कॉज है डेथ के लिए after heart attack and cancer, ठीक। <clears throat> तो पहले के ज़माने में है ना, शुरुआती दौर पे जब किसी को डायबिटीज़ हुआ करता था तो उसको ट्रीट करने के लिए जो है हम लोग एक्सटर्नली Insulin प्रोवाइड करते थे ह्यूमंस को। तो वो जो बनाया जाता था उसे बनाया जाता था पिग्स और काउज़ के पैंक्रियाज से, क्योंकि हमको पता है कि जो Insulin का जो प्रोडक्शन होता है वो बीटा सेल्स में होता है, islets of Langerhans of pancreas. तो उससे, उसको हम लोग एक्सटर्नली अगर हमको एक्सक्रीट आउट करना है तो उसे हम लोग एनिमल्स से एक्सक्रीट आउट करते थे। तो उसके लिए उसके लिए उन्हें सेक्रीफाइस करना पड़ता था, ठीक है। पर एनिमल Insulin और ह्यूमन Insulin इन दोनों में बस दो से तीन अमाइनो एसिड्स का जो था डिफरेंस होता था, ठीक है। एनिमल Insulin में और ह्यूमन Insulin में दो से तीन जो अमाइनो एसिड हैं उनका डिफरेंस होता था। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ह्यूमन Insulin जो रहता है वो दो चैन से बना हुआ रहता है, एनिमल Insulin भी दो चैन से बना रहता है, लेकिन जो वेरिएशन हो सकता है अमाइनो एसिड में वो डिफरेंट हो सकता है। जैसे चैन ए में मैंने बताया कि ट्वेंटी वन अमाइनो एसिड रहते हैं और चैन बी में थर्टी अमाइनो एसिड रहते हैं, तो इसमें थोड़ा सा वेरिएशन था और उस वेरिएशन के कारण ही जो जो पेशेंट्स रहते थे जिन्हें एनिमल Insulin एडमिनिस्टर किया जाता था, इंसर्ट किया जाता था उनके में, तो उनमें कुछ एलर्जी कॉज होता था, ठीक है। और दूसरा प्रॉब्लम ये भी था कि इसे हम लोग एनिमल्स को सेक्रीफाइस करके जो है एक्सक्रीट आउट कर रहे हैं, निकाल रहे हैं फॉर the humans, तो ये जो था ये भी आ, सही नहीं लगता था, because you have to kill about seventy pigs, okay, to get five K G of pancreas pancreatic tissue. और वो जो था uh, उतना यानी कि five K G of pancreatic tissue will be required to make insulin for only single diabetic patient for one year. यानी कि अगर एक साल के लिए हम हमें किसी डायबिटिक पेशेंट को अगर Insulin प्रोवाइड करना है, then we have to kill seventy pigs in one year only for one patient, which is not good. So what is the solution for that? तो हमने इसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू क्या किया, बनाना स्टार्ट किया और इसे <clears throat> इसे पहले ही स्टार्ट किया गया 1970 में ये स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने सिंपली ये किया कि जो चैन ए और चैन बी जो है उसे सेपरेटली जो है बनाया गया, ठीक है। हमको ये पता है चैन ए और चैन बी जो है वो लिंक होते हैं वाया डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो इसमें हमने जो प्लाज्मिड्स जो हैं उसमें कुछ वेरिएशन किए और चैन ए और चैन बी के लिए, और उसे इंसर्ट किया ई कोलाई में, ठीक है, जो कि हमारा होस्ट वेक्टर है, ठीक है। ये वेक्टर है, ठीक है, ये प्लाज्मिड है जो टाइप ए के लिए और ये टाइप बी चेन के लिए, इसे हमने इंसर्ट किया ई कोलाई में, ठीक है। और उन्हें क्या किया हमने, न्यूट्रिएंट मीडियम में क्या किया, ग्रोथ किया, उसका कल्चर मीडियम में हमने उसका ग्रोथ किया, तो जिससे हमें मिला चेन ए और चेन बी, ठीक। After that, after reviving it, हम हमें हमने चेन ए और चेन बी को ज्वाइन करवा दिया और जिससे हमें मिला हमारा ह्यूमन Insulin, ठीक है।
और इस तरीके से हमने जो है इसे प्रोड्यूस किया और सबसे बनने के बाद में ये जो प्रोसेस था 1970s में स्टार्ट हुआ, जो कि ख़त्म हुआ 1982 में and we marketed it as a name of Humulin which is which means कि Insulin रिलेटेड टू ह्यूमुलिन ठीक है? अब ये तो शुरुआती दौर का आपका Insulin था। बट कहते हैं ना कि शुरुआती दौर में जो चीज़ें बनती हैं उसमें कुछ वेरिएशन किए जा सकते हैं तो वो फ़र्स्ट जनरेशन का आपका रिकॉम्बिनेंट Insulin था और <clears throat> उस और उसमें कुछ कुछ फ्लॉज भी हो सकते थे लाइक जो फ़र्स्ट जनरेशन Insulin था उसमें आ, हम लोगों को क्या किया जाता हम आ, उसमें कुछ वेरिएशन ये आते थे कि जब Insulin को हम लोग इंजेक्ट करते थे तो उस, उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है प्लाज्मा में वो बहुत ही स्लोली राइज होता था बहुत धीरे धीरे बढ़ता था। इसके कारण ही हम लोग Insulin को जो है खाना खाने से तकरीबन पंद्रह मिनट पहले ही क्या करते हैं लेते हैं। एक और फ्लॉज था इसमें कि जैसे ये धीरे धीरे बढ़ता है वैसे ही इसका जो डिग्रेडेशन है जो उसका कंसंट्रेशन का जो लो होने का जो प्रोसेस है वो काफ़ी लो था ठीक है। और इसके कारण ही जो <clears throat> कुछ पेशेंट्स में हाइपर Insulin नेमिया होने का चांसेस रहता था, यानी कि Insulin की जो मात्रा है वो काफ़ी बढ़ जाने का खतरा रहता था, ठीक है। तो उसी चीज़ को उसी चीज़ को ट्रीट करने के लिए सेकंड जनरेशन रिकॉम्बिनेंट Insulin का जो है <clears throat> खोज किया जा रहा था, एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे थे। और इस एक्सपेरिमेंट्स के दौरान हमने क्या किया, हमने जो है जो अमाइनो एसिड्स हैं उनमें वेरिएशन किया। जो अमाइनो एसिड से जो, आ, मिल के जो आपके Insulin बन रहा था उस उन्हीं पर्टिकुलर कुछ अमाइनो एसिड्स में हमने चेंज किया, जिसे जिससे हमें कुछ <clears throat> amino acids प्राप्त हुए। जो प्रोटीन मिला हमें उसे हमने म्यूटिन्स जो है नेम किया और <clears throat> उससे हमने क्या किया, एक Insulin बनाया जिसे जिसमें चेन ए में सॉरी जिसमें चेन बी में पोजीशन 29 और 30 में हमने कुछ चेंजेस किए, जिससे हमको Insulin लिस्प्रो मिला, जो कि <clears throat> खाना खाने के तुरंत पहले जो है इंजेक्ट किया जाता है और वो अच्छा लेवल प्रोवाइड करता है Insulin का हमारे यानी कि Insulin का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसे सर्कुलेटरी सिस्टम में अच्छा जल्दी तेज़ी से प्रोवाइड करता है। अब जैसे हमने ह्यूमन Insulin जिसको हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से डेवलप किया उसे हम लोग ह्यूमुलिन कहते हैं। तो <clears throat> आ, वो Insulin को हम लोग क्या कहते थे जिसे हमने पिग से या फिर किसी एनिमल से जो है हम निकाला, उसे हम लोग कहते थे प्रोसिन Insulin, ठीक है, प्रोसिन Insulin. और ये जो था ये एक अमाइनो एसिड एलानिन के जगह में थ्रियोनिन था बी चैन में, ह्यूमन Insulin के बी चैन में, ठीक है। एक ही अमाइनो एसिड था एलानिन, उसकी जगह में थ्रियोनिन था, वहाँ पे अल्टरेशन आता था और उसके कारण ही जो है वो कुछ एलर्जी कॉज करता था, ठीक है। तो I think यहाँ पे आपका जो Insulin जो है ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे हेपेटाइटिस बी के बारे में। Thank you.